आज के इस वीडियो में मैं आपको batane wala hu samsung के मोबाइल में keyboard में अपना photo या फिर किसी का photo kaise lagaye। दोस्तों यहाँ पे फिलहाल आप देख सकते हैं मेरे पास samsung का मोबाइल फ़ोन है और यहाँ पे हमारे keyboard के अंदर कोई भी photo नहीं लगा हुआ है। यहाँ पे हम अपना photo लगाना चाहते हैं और दोस्तों अगर आपके पास भी samsung का फ़ोन है और यहाँ पे आप भी अपने samsung के मोबाइल फ़ोन में keyboard में photo लगाना चाहते हैं और दोस्तों अगर आपको पता नहीं है samsung के फ़ोन में keyboard में photo kaise लगाया जाता है तो फिर इस वीडियो को ध्यान से लास्ट तक देखते रहिए। आज के इस वीडियो में आपको इसी के बारे में batane wala hu। हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे इस यूट्यूब चैनल Info Tube में। तो दोस्तों चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों samsung के फ़ोन में keyboard में photo लगाना काफ़ी ज़्यादा आसान है, बस आपको वीडियो को ध्यान से लास्ट तक पूरा देखना है। और दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। samsung के फ़ोन में keyboard में photo लगाने के लिए सबसे पहले आपको अपने मोबाइल फ़ोन के सेटिंग में चले जाना है। दोस्तों यहाँ पे जैसे आप अपने मोबाइल फ़ोन के सेटिंग में आ जाते हैं, सिंपली आपको नीचे के साइड में जाना है और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है जनरल मैनेजमेंट का, कुछ इस प्रकार से। सिंपली दोस्तों आपको जनरल वाले सेटिंग पर क्लिक करना है और यहाँ पे जैसे आप जनरल सेटिंग पे आ जाते हैं, यहाँ पे आपको नीचे के साइड में जाना है और दोस्तों यहाँ पे आपको जी बोर्ड सेटिंग का एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। सिंपली दोस्तों आपको इस पर क्लिक करना है और यहाँ पे जैसे आप आ जाते हैं आपको एक थीम का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है। दोस्तों यहाँ पे आने के बाद आपको एक प्लस का आइकन देखने को मिल जाएगा, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे जैसे आप आ जाते हैं आपको थ्री लाइन पर क्लिक करना है, इमेज पर क्लिक करना है, जो भी फाइल फोल्डर के अंदर आपका photo है वो फाइल फोल्डर आपको ओपन कर लेना है और यहाँ पे आने के बाद आपको photo को सेलेक्ट कर लेना है। यहाँ पे photo जैसे आप सेलेक्ट कर लेते हैं आपको कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। सिंपली आपको यहाँ पे नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है और यहाँ पे जो है आप अपना ब्राइटनेस को जो है कम ज़्यादा कर सकते हैं, जिससे आपका photo कितना दिखे, ज़्यादा दिखे या फिर कम दिखे। यहाँ पे हम जो है, अ, 80% रहने देते हैं और यहाँ पे सिंपली आपको डन वाला ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों यहाँ पे आने के बाद आपके सामने एक ऑप्शन देखने को मिलेगा keyboard बॉर्डर, इस पर अगर आप क्लिक करते हैं तो आपके keyboard में बॉर्डर आ जाएगा। हम इसको जो है बंद कर देते हैं और यहाँ पे अप्लाई वाला ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। इतना करने के बाद आपके keyboard में आपका photo लग जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं हमारे keyboard में photo लग गया। एक और तरीका है, अगर आपके मोबाइल फ़ोन में इस प्रकार से photo नहीं लग रहा है तो यहाँ पे सिंपली keyboard ओपन कीजिए और यहाँ कहीं पे आपको सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। और दोस्तों यहाँ पे फिर से आपको थीम पर जाना है और यहाँ पे प्लस आइकन पर क्लिक करना है, photo सेलेक्ट करना है और इस प्रकार से भी जो है आप अपने keyboard में photo को लगा सकते हैं। जैसा कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं हमारे keyboard में फिर से photo लग गया। तो दोस्तों यहाँ पे दो तरीका है samsung के फ़ोन में keyboard में photo लगाने का। वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक करना, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।